ऐसे मशीन के साइड में ऐसे घूम रहा है तो समझिए कि वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। लेकिन वो उल्टा आपके तरफ आ रहा है, ऐसे घूम रहा है, ठीक है, मशीन के आप एकदम सीधा खड़ा हो जाइए और
हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप लोगों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल technical classes में। और आप लोग आज देखेंगे हमेशा की तरह एक बहुत ही शानदार वीडियो और डिमांडिंग वीडियो, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम जानने वाले हैं एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन को दूर करने का उपाय। ठीक है, जब हम लोग थ्रेडिंग करते हैं, बहुत लोगों का ये क्वेश्चन है दोस्तों कि जब हम लोग थ्रेडिंग करते हैं तो कहाँ पे एम जीरो थ्री से स्पाइंडल को घुमाएं और कहाँ पे एम जीरो फोर से स्पाइंडल को घुमाएं, इसमें बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। और यदि हम अगर आर एच थ्रेड काट रहे हैं, ठीक है, तो टूल का डायरेक्शन क्या दें, रोटेशन क्या दें, और टूल को जो है इंसर्ट को जो है टूल में कैसे बांधे, सीधा बांधे या उल्टा बांधे, सेम वही कंफ्यूजन है एल एच थ्रेड में। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों का इसमें पूरा कंफ्यूजन जो है दूर हो जाने वाला है। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो का शुरुआत। और सबसे पहले आप लोग ये समझ लीजिए कि ये कोई थ्रेडिंग जॉब है, ठीक है, और इधर से ये क्लैंपिंग किया हुआ है, इधर से ये क्लैंपिंग किया हुआ है, और यहाँ पे हमने क्या है कि टूल को रखा है। बस इसमें आपको ये समझना है कि टूल जो है हम लोग को इस साइड से करना है। बहुत जगह पे ऐसे तो cnc में नॉर्मली जो हम लोग थ्रेडिंग करते हैं या टर्निंग करते हैं, इस साइड से ही हम लोग क्या करते हैं कि ऑपरेशन को करते हैं, लेकिन कहीं कहीं आपको इधर से भी टूल लगा हुआ मिल जाता है। तभी हम लोग चर्चा कर रहे हैं इधर से टूल लगा हुआ है, ठीक है, और इधर से हम लोग को थ्रेडिंग करना है। तो देखिए सबसे पहला जो केस है हम लोग का आर एच थ्रेड में, ये नीचे है, इसका मतलब है कि हमने इंसर्ट को जो लगाया है यहाँ पे नीचे के साइड में उसका जो टिप है वो उल्टा करके लगाया है, ठीक है। और ये देखिए ऐसे एरो है, यानी कि टूल का डायरेक्शन जो है इधर है। तो जब हमने उल्टा लगाया है इंसर्ट को और डायरेक्शन बाहर से अंदर के साइड में है, तो यहाँ पे आपको एम जीरो फोर से स्पाइंडल को मूव करना है। क्लियर? देखिए यहाँ पे हमने इंसर्ट को उल्टा लगाया है, ठीक है, तो यहाँ डायरेक्शन हमको इधर देना होगा, स्पाइंडल के साइड में देना होगा, और एम जीरो फोर से स्पाइंडल को घुमाएंगे तो यहाँ पे आपका जो है आर एच थ्रेड कट कर आएगा, ठीक है। तो आप लोगों को ये जो फर्स्ट केस समझ में आ गया होगा। अब आते हैं सेकंड केस पे। देखिए दोस्तों, अगर आप एम जीरो थ्री में आर एच थ्रेड काटना चाहते हैं तो एम जीरो थ्री में काटने के लिए हमको इंसर्ट को सीधा करना पड़ेगा, इंसर्ट का जो टिप है ऊपर के साइड में करना पड़ेगा और इधर से रोटेशन करना होगा, ठीक है। इधर से काटते हुए हमको इधर आना होगा।
अंदर के साइड से काटते हुए हमको बाहर के साइड में आना होगा, तब जाकर आपका आर एच थ्रेड कटेगा। दोस्तों आशा करते हैं कि ये सेकंड केस भी समझ में आ गया होगा। अब आते हैं एल एच थ्रेड पे। देखिए एल एच थ्रेड जो ये फर्स्ट केस है इससे रिलेटेड है। इसमें क्या है कि टूल उल्टा था, इसमें भी टूल उल्टा है। एम जीरो फोर से जो है आपका स्पाइंडल रोटेट हो रहा है, लेकिन केवल अगर हम लोग डायरेक्शन चेंज कर दें तो आपका थ्रेड जो है आर एच से एल एच होता है। दोस्तों आर एच थ्रेड और एल एच थ्रेड के ऊपर भी हमने एक वीडियो बनाकर डाला हुआ है, प्लेलिस्ट में है, वहां से आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि आर एच थ्रेड और एल एच थ्रेड में डिफरेंस क्या है, उसको पहचान कैसे सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि मान लीजिए ये एम जीरो फोर से, ठीक है, स्पाइंडल एंटी क्लॉकवाइज में घूम रहा है। देखिए एक चीज और कंफ्यूजन होता है आदमी को, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज पहचान नहीं पाता है। तो क्लॉकवाइज का मतलब हो जाता है घड़ी के डायरेक्शन में, ठीक है। अब घड़ी के डायरेक्शन भी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप मशीन के पास खड़ा हो जाइए, और यदि आपका स्पाइंडल ऐसे मशीन के साइड में ऐसे घूम रहा है तो समझिए कि वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। लेकिन वो उल्टा आपके तरफ आ रहा है, ऐसे घूम रहा है, ठीक है, मशीन के आप एकदम सीधा खड़ा हो जाइए और देखिए कि ऐसे आपके साइड में घूम रहा है तो वो उल्टा घूम रहा है, एम जीरो फोर में घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि हम लोग सेकेंड इस केस को देख रहे थे एल एच थ्रेड में, अगर इंसर्ट उल्टा है और स्पाइंडल भी उल्टा घूम रहा है, काउंटर क्लॉकवाइज में घूम रहा है, यहाँ पे केवल हम लोग डायरेक्शन को चेंज कर देंगे, इधर से इधर को टूल को लाएंगे तो ये आपका एल एच थ्रेड हो जाएगा। अब इसके सेकंड केस पे आते हैं। ये देखिए ये सेम टू सेम इसमें है, ठीक है। जब हम लोग आर एच थ्रेड काटते हैं और टूल हमारा ऊपर रहता है, ठीक है, सीधा डायरेक्शन में रहता है, तो इधर से काटते हुए हम लोग इधर आते हैं। लेकिन उसी को अगर हमें एल एच काटना है तो कुछ नहीं करना है, ना आपको टूल खोलना है, ना स्पाइंडल का रोटेशन चेंज करना है, केवल आप टूल का रोटेशन ऐसे चेंज कर देंगे तो आपका जो थ्रेड होगा वो एल एच थ्रेड बनकर तैयार हो जाएगा। दोस्तों आशा करते हैं कि ये छोटा सा वीडियो का छोटा सा जानकारी आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा और आपको ये अच्छा से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो समझ में आया, ठीक है, और पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि हम इस technical classes यूट्यूब चैनल पे केवल cnc ही नहीं, cnc के अलावा बहुत सारे वीडियो यूटिलिटी से हो गया या इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट के वीडियो जो है डालते रहते हैं, और कुछ वीडियो हमारे अलावा हमारे टीम के द्वारा भी डाला जाता है, ठीक है। तो आपको इस चैनल के माध्यम से बहुत ही technical नॉलेज मिलने वाला है, तो आप लोग वीडियो देखते रहिए और सपोर्ट करते रहिए। ओके दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।